कोई भी प्राइवेट कंपनी अपने रिक्रूटमेंट निकालती है कोई भी प्राइवेट कंपनी वैबसाइट डालती तो उनको gov.in तो डोमेन मिलेगा नहीं इसके अलावा बहुत सी ऐसी कंपनी है जिनमें गवर्नमेंट का थोड़ा सा परसेट है थोड़ी सी हिस्सेदार है इन कंपनी के डोमेन या फिर इन कंपनी के वैबसाइट में भी आपको gov.in नहीं देखने को मिलेगा हलो दोस्तों मेरा नाम है अंकित और तिलक लगा के स्वागत करता हूं आपका मेकैनिकल गुरू यूटूब चैनल पर HRS के प्रोजेक्स में 1200 से ज्यादा पोश्ट न रियल है इसी बार में इस वीडियो में बात करते हैं आपको आखरी तक बने रहना पड़ेगा मेरे साथ मेरा नाम है अंकित आप देख रहे हैं मेकैनिकल गुरू चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू भाई लोग HRS के प्रोजेक्स के नाम से रिक्रूट्मेंट निकला ह बीटेक और डिप्रोमा वालों के लिए लेकिन भाई लोग इससे पहले इस बारे में बताने से पहले मैं आपको चीज बताना चाहता हूं नवरत ने इंडिया लिमिटेट नाम से दो महीने पहले एक रिक्रूट्मेंट निकला था जहां पे इंजीनियर्स का रिक्रूट्म क्यों बोलते हैं कि सर लाश्ट मॉमेंट में आपका वीडियो देख लिया तो मैं बज गया मेरे पैसे बज गए भाई लोग क्या हो रहा है यह क्यों हो रहा है यह मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है नवरत ने इंडिया लिमिटेड नाम से जो फरजी रिक्रू लोग दिमाग में की ख्याल आता है कि बस अपना कर्म करते जाओ फल की चिंता मत करो जो काम है वो करते जाओ लोगों का भला बस होए किसी का कुछ पैसा ना लगे किसी को यह फरजी लोगों की चक्कर में ना पड़े मैं बस यही चाहता हो तो नवरत ने इंडिया लिमिट वीडियो देखा है तो भाई लोग आप लोग इसके इंटरफेस को HRS के प्रोजेक्ट के इंटरफेस को ही देखके समझ जाएंगे कि यह वही टीम है जो सागरमाला वाला रेकुट्मेंट निकाली थी और यह फिर से अपना फरजी पर चालू कर दी है खतम कहानी टाइप के लोग हैं सडी सी वेबसाइट बनाते हैं लाखो रूपै कमाने के बाद भी और हमसे और पैसा इतना चाहते हैं इतना चाहते हैं अपने घर वालों की या फिर अपने परिवार में उनके परिवार में बेसिकली किसी के साथ ऐसा हो तो उनको कैसा लगेगा यह सब भी नहीं स वालों के लिए इंस्टूमेंटेशन वालों के लिए ब्रेटोप्त निकली हुई है जबकि डिप्लोमा वालों के लिए siwal मैकेनिकल ऐलेक्ट्रिकल में पोस्त निकली हुई यह 50% मंगा गया है eligibility educational percentage criteria जो भी आप बोले तो भाई लोग जादा से जादा लोगों को यह firm भरवाना चाहते हैं बात यही है जब आप website देखेंगे contact us वाले section में जाएंगे तो आपको नजर आएगा कि इनका head office यह जो भी office है वो हैदराबाद में है लेकिन जब आप इसके domain क registration सर्च करेंगे आपको दिखाई दिखा कि यह website करीब में 70 दिन पुरानी है गो डैडी से बनाई गई है और यह Arizona पता नहीं कहां पर Arizona Phoenix से यह काम कर रही है तो भाई लोग पूरी तरीके से यह fake है हमें इसके चक्कर में नहीं पढ़ना है 600 रुपए यह लोग एट रहे हैं अगर आप इंट्रेस्टेड है तो एक बर चेक कीजेगा registration वाला जो form है ना उसमें कुछ भी मत भरियेगा डाइरेक्ट आप register 9 में क्लिक कर दीजेगा आपको payment वाले पोर्टल में लेके चले जाएगा लेकिन यह conventional Paytm वाला payment वाला पोर्टल यह Paytm का थोड़ा upgrade वाला वर् कोई भी private company अपनी website डालती तो उनको gov.in तो domain मिलेगा नहीं इसके अलावा बहुत सी ऐसी company है जिनमें government का थोड़ा सा percent है थोड़ी सी हिस्सेदारी है इन company के domain या फिर इन company के website में भी आपको gov.in नहीं देखने को मिलेगा तो भाई लोग private sector में आपको अगर ऐस तरह का फ यह गलत है हाला कि मेरी पूरी कोशिश रहती है आप लोग मुझे comment करते है मुझे mail करते है और बोलता है भाई से check करो और मैं check करता हूं और इस तरीके का वीडियो आपको बनाकर दे देता हूँ लेकिन भाई लोग हमारी क्या जिम्मेदारी बनती है क्या बस हम इसी तरीके कभी ना कभी कभी ना कभी लोग सपड़ाएंगे और ऐसा सपड़ाएंगे कि बस इन लोग की नानी आदा जाएगी तो भाई लोग नहीं भरना है आपको यह HRS के प्रोजेक्ट का फॉर्म यह सेम टीम है जो फर्जी रिक्रूट्मेंट निकार रही है भाई लोग बिल्कुल मत करना फरजी है यह लोग और बस यही थे कुछ बाते जो मैं आपको बताना चाता था मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो लाइक जरूर करना इस वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ भाई लोग शेयर करना जरूरी है भाई लोग इस तरह कि वीडियो को वाटसैप में वाग पास से ज्यादा लोगों को फॉरवर्ड नहीं कर सकते थोड़ी ज्यादा महनत करनी पड़ेगी आपको लेकिन प्लीज भाई लोग किसी का भल वीडियो लेकर आता रहता हूं हलाकि यह भी एक अच्छा ही वीडियो है क्योंकि इससे हमारी भलाई हो रही है बहुत जल्दी हम दुग मिलेंगे भाई लोग जय जवान जय किसान